हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज बनाने जा रही हूँ बिल्कुल ही नए तरीके का लेडीज ब्लाउज। और देखिए इसमें हमने पत्ती की शेप में डिजाइन डाली है। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अब यहाँ से हम देखिए चार फंदे उल्टे बुनेंगे, दो तीन चार, धागा पीछे करेंगे। देखिए अभी तक हम सेंटर में फंदा बढ़ा रहे थे, अब हम घटाएंगे। यहाँ पे तीन का एक करेंगे। ये वाला फंदा जो है ये सेंटर में रहेगा। तो देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह फंदा हमने बुने। देखिए एक फंदा ये और एक इधर का। तो देखिए इस तरह से ऐसे हम पलट लेंगे और तीन का एक करेंगे। ये देखिए बैक लूप से, ये देखिए तीन का एक कर दिया। अब हम कोई जाली नहीं डालेंगे और ये वाले फंदे हम बुन लेंगे सीधे ऐसे। अब इस साइड के जो उल्टे फंदे हैं चार, उनको ही हम उल्टा बुनेंगे। बाकी हम अभी ऐसे ही इसको बनाएंगे। सेंटर में तीन का एक करते जाना है। तो देखिए ये हमने बुन लिए। यहाँ पे चार फंदे उल्टे, उल्टी रो पूरा उल्टा हम कंप्लीट करेंगे ऐसे। देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ पे हम दो तीन चार, धागा पीछे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह। अब देखिए एक फंदा इधर से और एक इधर से, तो इसको हम ऐसे कर लेंगे पलट के और देखिए बैक लूप से तीन का एक कर देंगे। ये देखिए तो ऐसे ही हम अभी फंदे घटाते रहेंगे जब तक हमारे पास यहाँ पे नौ फंदे रहेंगे तब हम आपको दिखाएंगे। अब देखिए दो बार हमने आपको घटाना दिखा दिया कैसे घटाना है। उल्टी रो में आपको कुछ नहीं करना, ऐसे ही बुनते जाना। ये फंदे हमें चार उल्टे ही बनाने हैं। तो टोटल मेरे पास यहाँ पे नौ फंदे रह जाएंगे जब मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए मैंने ये नौ फंदे तक घटा लिया है। अब देखिए यहाँ पे दो चार छः आठ और नौ, नौ से ही मैंने स्टार्ट किया था, नौ पे ही इसका एंड कर रहे हैं हम। तो अब देखिए इधर से हम उल्टे तरफ से सारे फंदे बंद कर देंगे। दो का एक करते हुए हमें बंद करने हैं। ये देखिए अब इस धागे को हम यहाँ से कट करके और इसी फंदे में से ऐसे खींच देंगे। अब देखिए सेम तरीके से हमने एक पत्ती और बनाई है, ये दो पत्तियाँ बनाई हैं। यहाँ से हमने इसी के बराबर फंदे डाले हैं, जितने फंदे से आप स्टार्ट करेंगे ये देखिए इस तरह से आ जाएगी। तो अब देखिए हम इसका सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये सेंटर पॉइंट इसका निकाल लिया। ये देखिए यहाँ से हम इसे ऐसे सेट करेंगे। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक देखिए पूरा हम छोटा-छोटा इसको सिल देंगे। ये देखिए जो भी आपका छोटा बड़ा हो उसको आप ऐसे पकड़ लें। देखिए जैसे कि ये वाला बड़ा है तो इसको आप लूज छोड़ दें और ये वाला बड़ा है तो इसको ऐसे खींच दें। देखिए दोनों तरफ का पार्ट ऐसे ही सिलना है, उधर का भी ऐसे ही सिलना है। यहाँ पे आपको ऐसे मिला लेना है ताकि ये छोटा बड़ा ना रहे। ये देखिए पूरा यहाँ पे हमारा ये बराबर आ गया है। यहाँ पे हम कर देंगे पक्का। उसके बाद इस बुल को हम कर लेंगे कट। तो अब देखिए ये वाला, ये जाली इधर आनी चाहिए, इसकी जाली इधर है। तो देखिए यहाँ से हम रखेंगे इसके पास से ही, क्योंकि हम सेंटर पॉइंट तो इसका निकाल चुके हैं। तो यहीं से हम ऐसे पलट लेंगे और यहीं से सिलना स्टार्ट कर देंगे। ये देखिए ऐसे इसको भी हम यहाँ पे पकड़ लेंगे इस साइड में, ताकि ये छोटा बड़ा ना हो। ऐसे ये देखिए, तो ऐसे ही हम इधर का पार्ट ये सिल के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अब देखिए हम ये बीच का पार्ट जो है इसको भी ऐसे सिल देंगे। ये देखिए पूरा यहाँ से ऐसे, इसको हम अंदर नोट लगा देंगे धागे से। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे इसको इधर निकाल लेंगे और देखिए यहाँ से हम लगाएंगे, इसमें डालेंगे मोती। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जितने आपके इसमें आ जाते हैं उतने ही आपको डालने हैं। यहाँ पे ऐसे हम इसको फिट कर देंगे जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है। ये देखिए और यहाँ से हल्का सा हम इस साइड में इस वाले ऐसे निकाल लेंगे इसमें से, ताकि यहाँ पे ये अच्छे से सेट रहे। ये देखिए ऐसे, तो बीच में ये मोती आ जाएंगे। यहाँ पे हम इसको पक्का कर देंगे। ये वाला पार्ट हमने ये बना के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए पीछे का पार्ट है जो, इसमें हमने सेम तरीके से ये बॉर्डर डाला है और यहाँ से हमने ये प्लेन बुना, मुड्डे तक हम इसको बनाते हुए आए सिंपल। और देखिए फिर हमने चार तीन दो एक करके फंदे घटा दिए, बाकी फंदे जो थे उनको हमने उल्टा उल्टा बनाया, चार रो और यहाँ से बंद कर दिए। सिंपल है, तो हमने इसकी वीडियो नहीं दिखाई है आपको। वैसे ही हमने बाजू बनाई है, इसमें भी हमने साठ फंदे डाले यहाँ से। उसके बाद हमने ये देखिए तीन रो यहाँ पे ये कंप्लीट की, उसके बाद ये छोटी वाली डिजाइन, फिर छः रो, फिर हमने ये छोटी वाली डिजाइन, फिर एक रो हमने इधर से, फिर इधर से ही हमने ये बंद कर दिया। तो बाजू इतनी छोटी बनाई है हमने, आप बड़ी बना सकते हैं। तो देखिए अब हम इसको सिलेंगे कैसे, ये भी इस तरह से देखिए यहाँ से पहले इस जगह से हमें मिलाते हुए सिलते जाना है ऊपर तक। देखिए ऐसे यहाँ से ये जो डिजाइन है इसको आपको यहाँ पे ऐसे मिला लेनी है ताकि ऊपर नीचे ना दिखे, पहनने पर बराबर दिखे ये। ये देखिए अब देखिए यहाँ तक हमने ऐसे सिलना है, ये वाले फंदे तक। देखिए इतने मुड्डे आ रहे हैं, देखिए ऐसे मिला लेना है और ऐसे ही आपको सिलते जाना है।
ये देखिए। ये देखिए, यहाँ पे हम कर देंगे इसको एक बार पक्का। अब देखिए, इधर का जो मुड्डा छेका है हमने, उसमें हम इसे ऐसे सिलेंगे। थोड़ा सा हम इसको खींचेंगे, हल्का सा, ज़्यादा नहीं। ये देखिए, इस तरह से इधर का पार्ट हम पहले ऐसे ही मिलाते हुए सिल लेंगे। अब हम यहाँ पे इसको भी पक्का कर देंगे। देखिए, यहाँ पे आ गया। अब हम यहाँ से इसको पक्का करके थोड़ा सा इसको अंदर लाएंगे ताकि ये फिनिशिंग रहे। अब देखिए, इसको हमने ऐसे पकड़ लिया और यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, दस लाइन से हम इसको सिल देंगे। ये आपको गले के हिसाब से आपको यहाँ पे छोड़ना है स्पेस, जितना गला आप डीप पहनते हैं उस हिसाब से कर लेना है। ये देखिए, यहाँ पे आपको खींचना नहीं है, एक भी पार्ट नॉर्मल सिलना है और छोटा टाँका लगाना है, क्योंकि ये दो कलर में है तो आप बहुत छोटा बारीक सिलें। ये देखिए, यहाँ तक आ गए हम। अब देखिए, ये वाला पार्ट भी हम सिल देंगे। और यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा टाइट बाजू पहनना पसंद करते हैं तो यहाँ से तिरछा सिल लें। तो फिटिंग के हिसाब से, अपनी बाजू के हिसाब से आपको ये नाप कर सिल लेना है। और देखिए, यहाँ पे हमने एक तरफ का पार्ट आपको सिल के दिखा दिया, दूसरे तरफ का हम ऐसे ही सिलेंगे जैसे हमने इधर का सिला है, तो हम सिल के फिर आपको दिखाएंगे।